नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Creed Investor पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम तीन शेयर के बारे में बात करेंगे जो मार्केट में रिसेंट करेक्शन होने की वजह से उस शेयर का प्राइस All Time High से अप्रॉक्स 40% Discount पे ट्रेड कर रहा है, या हम ये कह सकते हैं कि शेयर का प्राइस अपने रीजनेबल वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा है। लेकिन इन शेयरों के बारे में जानने से पहले ये समझना जरूरी हो जाता है कि कोई शेयर सस्ता है या महंगा, इसे हम कैसे पता करेंगे। तो इसको जानने के लिए हमें पीई रेशियो को समझना पड़ेगा कि क्या होता है पीई रेशियो एंड निवेशकों के लिए पीई रेशियो इन्वेस्टमेंट प्लान में कितना महत्व रखता है। तो चलिए इन चीज़ों को समझ लेते हैं। किसी कंपनी के शेयर की वैल्यू यानी यह पता लगाना कि वह सस्ता है या महंगा, इस कंडीशन में हम पीई रेशियो का यूज करते हैं। इसे हम शेयर का प्राइस और शेयर से आए इनकम का रेशियो भी कह सकते हैं। शेयर से आए इनकम को हम ईपीएस कहते हैं, यानी अर्निंग पर शेयर। किसी कंपनी के प्रॉफिट में उसके कुल शेयरों की संख्या से भाग देने पे ईपीएस निकलता है और उसके बाद पीई रेशियो निकालने के लिए हमें शेयर की कीमत में अर्निंग पर शेयर से भाग देने पर पीई रेशियो निकलता है। इसे हम एक एग्जाम्पल से ऐसे समझ सकते हैं कि मान लीजिए किसी कंपनी का शेयर की कीमत सौ रुपया है और उसका ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर दस रुपया है, तो उसका पीई रेशियो हो जाएगा hundred divided by ten is equal to ten हो जाएगा। तो अब सवाल आता है कि निवेशकों के लिए पीई रेशियो कितना इंपॉर्टेंस होता है। तो मान लीजिए आपने किसी आईटी कंपनी के शेयर में निवेश करने का फैसला लिया है, तो पहले आप आईटी इंडेक्स के पीई को देख लें। इसके बाद उस पीई से उस आईटी कंपनी के पीई को कंपेयर करें जिसमें आप निवेश करना चाहते हैं। इससे आपको पता चल जाएगा कि जिस कंपनी में आप निवेश करने जा रहे हैं उसका शेयर महंगा है या सस्ता। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान दें कि जब आप पीई रेशियो कंपेयर कर रहे होंगे उस समय कंपनी जिस सेक्टर से बिलोंग करता है उसी से तुलना करें आप। मतलब अगर आईटी कंपनी है तो आईटी इंडेक्स से कंपेयर करें और अगर एफएमसीजी कंपनी है तो उसे एफएमसीजी इंडेक्स से ही कंपेयर करें। तो इन बातों को आप ध्यान दीजिएगा। तो चलिए अब हम उन स्टॉक को देख लेते हैं जो अपने All Time High से 40% Discount पे ट्रेड कर रहा है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि ऐसे क्वालिटी Content बनाने के लिए हमें मेहनत लगता है और उस मेहनत के बदले आप मुझे अप्रिसिएट करना चाहते हैं तो वीडियो को एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो हमारे लिस्ट में पहला स्टॉक है हीरो मोटोकॉर्प, जिसे हम हीरो होंडा के नाम से भी जानते थे, जो इंडिया के फर्स्ट मोटरसाइकिल मैन्युफैक्चरर में से एक है। एंड यह एक कैलेंडर ईयर में एक कंपनी द्वारा लगातार 19 वर्षों तक बेचे जाने वाले यूनिट वॉल्यूम के मामले में टू व्हीलर्स का दुनिया का सबसे बड़ा निर्माता है।
इसके Stock का प्राइस 52 वीक हाई से अप्रॉक्स 24% नीचे पे ट्रेड कर रहा है और इस साल के स्टार्टिंग से अप्रॉक्स 6% डाउन पे ट्रेड कर रहा है। कंपनी के शेयर प्राइस में गिरावट का मुख्य वजह यह है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की वजह से इसके डिमांड और रॉ मटेरियल का कॉस्ट बैडली इफेक्ट किया है, जिससे इसके प्रॉफिटेबिलिटी पे गहरा इम्पैक्ट पड़ा है। हालांकि कंपनी के मैनेजमेंट ने इंडिकेशन दिया है कि अंडरलाइंग डिमांड ड्राइवर्स बरकरार होने की वजह से आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर में इसके मार्जिन में इंप्रूवमेंट के साथ पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल सकती है। और साथ ही साथ हीरो मोटोकॉर्प के मैनेजमेंट ने यह भी इंडिकेशन दिया है कि 2022 में इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोडक्ट्स लॉन्च करने का प्लान ट्रैक पे है और रेगुलर इंटरवल पे न्यू वेरिएंट द्वारा सपोर्टेड अपने ईवी पोर्टफोलियो पे कंटिन्यू फोकस कर रही है। जबकि हीरो मोटोकॉर्प का कोर बिजनेस यानी उनका अपना कोर जो बिजनेस है अभी भी मोटरसाइकिल सेगमेंट है। कंपनी ने अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल में लगने वाले चार्जिंग टेक्नोलॉजी इंस्टॉल करने के लिए अथर एनर्जी का फास्ट चार्जिंग को अडॉप्ट करेगा और अथर एनर्जी अथर ग्रिड के नाम से across the country charging infrastructure establish करने में लगी है। ईवी स्टार्टअप को लेके हीरो मोटोकॉर्प 35% स्टेक होल्ड करते हैं अथर एनर्जी में। इसने हीरो ब्रांडेड ई स्कूटर को स्वैपेबल बैटरी के साथ रोल आउट करने के लिए गोगोरो के साथ टाई अप किया है। गोगोरो एक अर्बन बैटरी स्वैपेबल और स्मार्ट मोबिलिटी इनोवेशन बेस्ड एक ग्लोबल लीडर कंपनी है। अब बात करें इसके फंडामेंटल की तो, तो यह एक मिड कैप कंपनी है। इसका मार्केट कैप 46,590 करोड़ है, Stock पी 18 है एंड इसका इंडस्ट्री पी 33.1 है। मतलब ये Stock अपने इंडस्ट्री पी से सस्ते पे मिल रहा है। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत ही अच्छा है जो कि 18.7% एंड 24.2% है। कंपनी का डिविडेंड यील्ड की बात करें तो बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है जो कि 3.86% है। कंपनी ने 5 सालों में माइनस सिक्स पॉइंट वन सेवन परसेंट का रिटर्न दिया है, यानी नेगेटिव में दिया है। वहीं एक साल में माइनस नाइनटीन पॉइंट टू परसेंट का रिटर्न दिया है। कंपनी पे डेट बर्डन है 617 करोड़ का। वहीं कंपनी के पास 3537 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है, जिससे वह इस डेट को कभी भी चुका सकती है। कंपनी में प्रोमोटर्स की होल्डिंग 34.8% है। हमारे लिस्ट में सेकंड Stock है इंडिया मार्ट इंटरमेश, जो एक इंडियन ई कॉमर्स कंपनी है जो अपने वेब पोर्टल के जरिए कस्टमर को B to B and customer to customer sales services प्रदान करता है। और इंडिया मार्ट देश का पहला और सबसे बड़ा B to B digital market place है जो आज बी टू बी लैंडस्केप में एक गेम चेंजर के रूप में खड़ा है। Online B to B segment में कंपनी का लगभग 60% मार्केट शेयर है।
इस कंपनी के शेयर प्राइस अपने 52 वीक हाई से अप्रॉक्स 47% नीचे पे ट्रेड कर रहा है और इस साल के शुरुआत से अब तक 23% डाउन पे ट्रेड कर रहा है। स्टॉक के प्राइस में फॉल इसलिए देखने को मिला क्योंकि इसके दिसंबर क्वार्टर के वीक रिजल्ट होने की वजह से, मतलब दिसंबर क्वार्टर में इसके वीक रिजल्ट आए थे। लेकिन कंपनी के फंडामेंटल स्टिल स्ट्रांग है इतनी बड़ी गिरावट के बावजूद भी। इसके पोर्टफोलियो में 6 मिलियन स्टोर फ्रंट सप्लायर हैं एंड इसके वेब पोर्टल के टोटल ट्रैफिक का 780 मिलियन रिपीटेड यूजर हैं जो अगेन एंड अगेन इसके वेब पोर्टल के जरिए प्रोडक्ट्स लेते रहते हैं। इसके अलावा कंपनी ने पिछले 5 सालों में अपने प्रॉफिट में 52% की कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रिटर्न के साथ ग्रोथ दिखाई है। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है। अब बात करें फंडामेंटल्स की तो यह एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका मार्केट कैप 15,472 करोड़ है। कंपनी का इंडस्ट्री पीई 45.4 है एंड इसका स्टॉक पीई 50.8 है। मतलब इतनी बड़ी गिरावट के बावजूद भी यह स्टॉक अभी थोड़ा महंगा है। वहीं इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 30.2% है and return on capital employed 39.5% है, जो कि अच्छा माना जाता है। कंपनी ने एक साल में नेगेटिव रिटर्न दिया है जो कि माइनस थर्टी सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट है। कंपनी के ऊपर डेट बर्डन है 59.6 करोड़ का एंड कंपनी के पास 327 करोड़ का फ्री कैश फ्लो है एंड कंपनी में प्रोमोटर्स की होल्डिंग 49.5% है। हमारे लिस्ट में थर्ड एंड लास्ट स्टॉक है Metropolis health care limited. Metropolis lab and diagnostic कंपनियों की एक इंडियन मल्टीनेशनल चेन है जिसका सेंट्रल लेबोरेटरी मुंबई के महाराष्ट्र में है। मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर के इंडिया सहित 7 देशों में 124 क्लिनिक लेबोरेटरी और 2400 कलेक्शन की एक चेन है। कंपनी को 2019 में इंडियन स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड किया गया था। कंपनी का शेयर अपने 52 वीक हाई से 32% और इस साल के शुरुआत से अप्रॉक्स 30% नीचे पर ट्रेड कर रहा है। ये भारी मात्रा में गिरावट इसलिए देखने को मिला क्योंकि जैसे जैसे कोविड नाइन्टीन के केसेज कम होते गए वैसे वैसे कोविड नाइन्टीन के टेस्टिंग में भी कमी आई, जिससे मेट्रोपोलिस जैसे डायग्नोस्टिक कंपनियों के रेवेन्यू पे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ा, जिससे परिणाम स्वरूप इसके स्टॉक प्राइस में गिरावट आई। दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 30% से गिरावट देखने को मिली। हालांकि कंपनी के मैनेजमेंट का मानना है कि यह एक शॉर्ट टर्म लॉस है और इसकी वजह यह बताई जा रही है कि company digital marketing, man power, customer experiences initiative को बिल्डअप करने में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की है, जिससे इसके रेवेन्यू पे इम्पैक्ट पड़ा है।
इंडिया में डायग्नोस्टिक मार्केट में मेट्रोपोलिस की स्ट्रॉन्ग पोजीशन है। कंपनी का वेल एस्टेब्लिश्ड ब्रांड है। आगे बढ़ते हुए पेंडेमिक के कम होने के बाद भी आने वाले सालों में डायग्नोस्टिक और वेलनेस सेक्टर में तेजी से ग्रोथ होने के पॉसिबिलिटी है, ऐसा कंपनी का मानना है, जिससे मेट्रोपोलिस जैसे वेल ऑर्गेनाइज्ड प्लेयर को डेफिनेटली ग्रोथ होने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। वहीं अब बात करें इसके फंडामेंटल्स की तो यह एक स्मॉल कैप कंपनी है। इसका मार्केट कैप 12,353 करोड़ है। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी 29.7% है and return on capital employed 36.2% है। इसका इंडस्ट्री इसका इंडस्ट्री पीई 31.9 है एंड कंपनी का स्टॉक पीई 55.2 है, जिससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि इतनी बड़ी गिरावट होने के बावजूद भी यह शेयर अभी काफ़ी महंगा है। कंपनी ने एक साल में 8.14% का रिटर्न दिया है। कंपनी के ऊपर डेट बर्डन है 115 करोड़ का एंड साथ ही साथ इस, इसके पास 221 करोड़ का फ्री कैश फ्लो भी है। कंपनी में प्रोमोटर्स की होल्डिंग 49.5% है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। पर दोस्तों यहाँ पे मैं Disclaimer देना चाहूँगा कि यह वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई थी। आप किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले आप अपनी खुद की स्टडी भी कर लें उस कंपनी को लेके, तभी जाके आप निवेश करें। नहीं तो आप किसी भी कंपनी में ब्लाइंडली निवेश ना करें, नहीं तो आप वहाँ फंस भी सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो। अगर वीडियो पसंद आए तो शेयर जरूर कीजिएगा एंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि इस तरह के कंटेंट आपसे मिस ना हो। आपका किसी तरह का सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।